नमस्कार भाईयो जै गुमाता जै गुपाल जब भी जैसलमे की तरफ जाना होता है तो रास्ते में चानन फार्म आते ही गुमाता के दर्शन के लिए गाड़ी रुख जाती है और रुखते ही इन सभी गुमाताओं के दर्शन आप सभी भाईयों को करवा पाऊं उसके लिए प्रियास करता हूं दोस्तों बहुत ही सुन्दर कारियर चानन फार्म में थार पार कर नसलपे हुआ है आज आप सभी से सबसे पहले निवेदन करूँगा चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और पास में बने वे बैल आइकन को क्लिक करने से आपको कोई भी अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगा ये दोनों निवेदन आप सभी भाईयों से रहेंगे ताकि आने वाले समय में जो गुजरात का भ्रह्मन, माराष्ट का भ्रह्मन जो मैं करने वाला हूँ वो सारी जानकारी आप भाईयों तक पहुंच सके आप देख रहे हैं जो डॉक्टर पाल साब है जिनकी अथक प्रियासों से थारपार के नसल पे बिसले 25 वर्सों से ये कारे कर रहे है और इस ब्रीड को शवर्दित करते हुए आज एक नए आयाम तक लाए है दोस्तो इस थारपार के नसल में बहुत जबदस समता है पहले के जमाने में जब अंग्रेजों का राज था और उससे पहले के राजों रजवाडों और उस समय के सिच्वेशनों में ये नसले धीरे-धीरे हम से खोती गई क्या पता वो किसी चाल के तेहत हुआ या किस तरह से हमने हमारी जो उनत नसलों को दिरे-धीरे खो दिया दोस्तों कहते हैं कि हर घर में सोगाय हुआ करती थी पर आप जब घरों में देखते हैं तो एक दो गोधन भी बड़ी मुश्किल से मिलता है उनको रखने वाले भी बड़ी मुश्किल से मिलते है तो आप सभी भाईयों से निवेदन रहेगा कि अपने घर में एक गोमाता रखने का प्रयास अवश्य करे यह बहुत भी शुन्दर गोधन जो चानन फाम का है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ सभी सरकारी फामों पर सभी केंद्रों पैसा कारे हो यह हम आशा करते हैं दोस्तों सवर्दन क्या आमूल चूल परिवर्टन कर सकता है यह यहां के कारियों में दिखता है दोस्तों यह जो वर्तवान में नंदी कारे में लिया जा रहा है वह नंदी का फोटो है पायो देश पास चारे का उत्पादन और चारे की ववस्ता सही होनी चीए और आपके पास जो गोमाता से उत्पाद प्राप्त होते हैं चाहिए गोबर गोम उत्रुक के हो चाहिए दूद के हो उनके विपणन की सही ववस्ता होनी चीए उनका सही मुल्ले आपको मिलना चीए ये तीन ची तो इतनी ज़्यादा सफलता प्राप्त हुई नहीं है क्योंकि लेबर की समस्या फेडिंग की समस्या कई समस्या होती है तो इस तरह से कई भाई जोश में आके कादे को प्राइबर कर लेते हैं वह सफलता प्राप्त कर नहीं पाते हैं फिर दोशारों परणों ऐसे सारी चीज करेंगे गाय कभी नुक्सान नहीं देती है हमारे काम में कमी होती तब अब नुक्सान होता है दोस्तो चानन फार्म जाना हो तो आप जैसलमेर के रास्ते पर जब भी जाए तो जैसलमेर से 50-60 किलुमेटर पहले बिल्कुल मैं रोड पर ये फार्म है और गोमाता के दरसंग क उस सुकून को दोस्तों अपने सब्दों में बया करना में लिए आसान नहीं है आप सभी भाईयों का समर्तन ऐसे प्रापतर रहता रहे आप सभी के सयोग के लिए हमेशा अबारी हूँ और मुझे आज यहां तक पहुचा है उसके लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवा दोस्तों बहुत-बहुत धन्यवाद जैगोमता जैगोपाल